हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है कि हम आपके लिए UPSSSC द्वारा आयोजित Tubewell Operator परीक्षा से संबंधित टेस्ट पेपर करवा रहे हैं और इससे पहले हमने कई सारे टेस्ट पेपर और Practice सेट करवाए हैं। आप हमारे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में सारे टेस्ट पेपर और Practice सेट देख सकते हैं। और फ्रेंड, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Hindi का टेस्ट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो आपके पेपर में आ सकते हैं। सो प्लीज़ आप टेस्ट के तरीके से इसको दीजिएगा। मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा, उसके बाद आपको पाँच सेकंड टाइम दूंगा। उस पाँच सेकंड के अंदर आपको राइट आंसर को चूज़ करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाना है। ऐसे ही क्वेश्चन पढ़ूंगा, पाँच सेकंड दूंगा, पाँच सेकंड में आंसर सेलेक्ट करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल नहीं Subscribe किया, हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि डेली की टेस्ट सीरीज नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए, पहला क्वेश्चन हमारा Hindi का है। Hindi की आदि जननी क्या है? ऑप्शन है option one Pali, option two Sanskrit, option three अपभ्रंश, ऑप्शन फोर प्राकृत। जल्दी से कमेंट करिए, एक नंबर का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है Hindi की आदि जननी क्या है। I hope आप लोगों ने कमेंट कर दिया होगा। चलिए, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर वन का, वो ऑप्शन नंबर टू सही है इसका, संस्कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, Hindi वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी होती है पूछ रहा है। ऑप्शन वन है बत्तीस, ऑप्शन नंबर टू चौंतीस, ऑप्शन नंबर थ्री तैंतीस, ऑप्शन नंबर फोर छत्तीस। Hindi वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या आपको बतानी है। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करिए इसका राइट आंसर। तो मैं सबसे उम्मीद करता हूँ, बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करिए दो नंबर का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर दो का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री सही है उसका, तैंतीस व्यंजन होते हैं Hindi वर्णमाला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, Hindi दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर वन चौदह अक्टूबर, ऑप्शन नंबर टू चौदह सितंबर, ऑप्शन नंबर थ्री ग्यारह जून, ऑप्शन नंबर फोर पंद्रह सितंबर। जल्दी से कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या होगा। आप लोग कमेंट करते रहिएगा, इससे पता चलेगा मुझे कि कितने लोगों ने सही आंसर दिया है। और वीडियो के एंड में आप लोग ज़रूर बताना कि टोटल क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। तो चलिए, तीन नंबर का जो राइट आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर टू सही है, चौदह सितंबर को Hindi दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, अविकारी शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर वन संज्ञा, ऑप्शन नंबर टू सर्वनाम, ऑप्शन नंबर थ्री अवयव, ऑप्शन नंबर फोर विशेषण। जल्दी से कमेंट करिए, क्वेश्चन नंबर चार है, क्वेश्चन है अविकारी शब्द क्या होता है, ये बताना है आपको। चार ऑप्शन है, जल्दी से राइट आंसर चूज करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। चलिए, पाँच नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू सही है, सर्वनाम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच, दिन रात अध्ययन करके भी वह प्रथम स्थान नहीं ना प्राप्त कर सका। नीचे दिए गए विकल्पों में से इस वाक्य में रेखांकित शब्द की वर्तनी शुद्ध कीजिए।
जल्दी से आप लोग कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर वन है अध्ययन, ऑप्शन नंबर टू अध्ययन, ऑप्शन नंबर थ्री अध्ययन, ऑप्शन नंबर फोर अध्ययन। यहाँ पर अध्ययन जो लिखा हुआ है, एक मिनट, ये देखिए, इसमें लाइन नहीं खींची है बट इसी इसी शब्द का बात कर रहा है। इस शब्द का सही वर्तनी आपको पहचानना है। यहाँ चार ऑप्शन दिया गया है, राइट आंसर जल्दी जल्दी कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू सही है, यानी अध्ययन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका छः नंबर, दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ऑप्शन नंबर वन सर्वोत्तम, ऑप्शन नंबर टू सांसारिक, option number three Sachchidanand, option number four कीर्ति। जल्दी से कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर छः है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको चुनना है। क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री से होगा इसका, सच्चिदानंद सही वर्तनी वाला शब्द है। नेक्स्ट है सात नंबर क्वेश्चन, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को कहते हैं। ऑप्शन नंबर वन संधि, ऑप्शन नंबर टू समास, ऑप्शन नंबर थ्री उपसर्ग, ऑप्शन नंबर फोर प्रत्यय। क्वेश्चन पूछ रहा है दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या, विकार या परिवर्तन को क्या कहा जाता है। चार ऑप्शन दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सात है, जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन सही है, इसका संधि कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन नंबर वन सत्याधन ग्रह, ऑप्शन नंबर टू सत्यधन अग्रह, ऑप्शन नंबर थ्री सत्या सत्य धन ग्रह, ऑप्शन नंबर फोर सत्य धन आग्रह। जल्दी से बताइए आठ नंबर का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद बताना है आपको। क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर सही है, सत्य धन आग्रह बराबर सत्याग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, उपसर्ग का प्रयोग होता है। अब यहाँ पूछ रहा है उपसर्ग का प्रयोग कहाँ पर होता है। ऑप्शन नंबर वन शब्द के आदि में यानी अंत में, ऑप्शन नंबर टू है शब्द के मध्य में यानी शब्दों के बीच में, ऑप्शन नंबर थ्री है शब्द के अंत में शब्द के आखिरी में, ऑप्शन नंबर फोर है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करिए question number one, question number nine का राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर वन सही है क्वेश्चन शब्द के आदि में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हो है? ऑप्शन नंबर वन मीठा, ऑप्शन नंबर टू ठास, ऑप्शन नंबर थ्री आस, ऑप्शन नंबर फोर प्यास। जल्दी से कमेंट करिए। दस नंबर क्वेश्चन है मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। अब आपको प्रत्यय पता ही होगा तो जल्दी से कमेंट करिए आप लोग। दस नंबर का राइट आंसर क्या होगा। दस नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री सही है, आस। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, इस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है। किस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन है, चलिए ऑप्शन पढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर वन है अवयवी भाव, ऑप्शन नंबर टू द्विगु, ऑप्शन नंबर थ्री द्वंद्व, ऑप्शन नंबर फोर कर्मधारय। जल्दी से ग्यारह का राइट आंसर बताइए आप लोग।
ग्यारह नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू सही है, द्विगु समास में। नेक्स्ट है बारह नंबर क्वेश्चन, जिस समास का पूर्व पद यानी पहला पद प्रधान हो उसे कौन सा समास कहते हैं? बारह नंबर का राइट आंसर क्या होगा जल्दी जल्दी आप लोग बताइए। बारह का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री सही है, अव्ययी भाव में पहला पद समान प्रधान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर, राजपुत्र में कौन सा समास है? ऑप्शन नंबर वन तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर टू द्विगु समास, ऑप्शन नंबर थ्री द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर फोर कर्मधारय समास। बताइए तेरह में कौन सा समास है, वर्ड है राजपुत्र। तेरह नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन सही है, इसका तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है निर्देश प्रश्न नंबर संख्या चौदह से पंद्रह तक निम्नलिखित प्रत्येक चार विकल्पों में से बेमेल शब्द को चिन्हित करना है। यानी चार शब्द दिए गए हैं, तीन शब्द एक दूसरे से संबंधित है, एक शब्द ऐसा है जो उनसे अलग है, वही पहचानना है आपको। चौदह नंबर का राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए। ऑप्शन दिया है घर, प्रियजन, परिवार, बच्चे, इस चारों में से कौन सा एक भिन्न है तीन से? चौदह का राइट आंसर आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करिए। चौदह नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन सही है, इसका घर, ये भिन्न है, बाकी तीन एक समान है, परिवार, परिजन, बच्चे। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन हमारा, इसमें कौन सा भिन्न है ये बताना है आपको। ऑप्शन है समास, समस्या, ऑप्शन टू खेद, ऑप्शन थ्री कठिनाई, ऑप्शन फोर जटिलता। अब इन चारों में से कौन सा एक भिन्न है ये आपको पहचानना है और कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू सही है, खेद, समस्या, कठिनाई, जटिलता, ये सारी चीज़ें संबंधित हैं एक दूसरे से। खेद है जो कि भिन्न शब्द है। नेक्स्ट है सोलह नंबर क्वेश्चन, कर्कश का विलोम नीचे दिए गए विकल्पों में से चुनिए। ऑप्शन नंबर वन कठोर, ऑप्शन नंबर टू विवेक, विवेकी, ऑप्शन नंबर थ्री मधुर, ऑप्शन नंबर फोर विनम्र। जल्दी से कमेंट करिए सोलह का राइट आंसर क्या होगा। कर्कश का विलोम शब्द बताना है आपको। सोलह का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री सही है, इसका मधुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, श्री गणेश का विलोम शब्द है। Option number one Shri Radha, option number two इत श्री, ऑप्शन नंबर थ्री विनाश, ऑप्शन नंबर फोर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन है श्री गणेश का विलोम क्या होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू सही है, इत श्री। नेक्स्ट है अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका है उसे क्या कहते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। कल मैंने Topic वाइज जब मैं डिस्कस कर, कर रहा था उसमें आपका इंद्र पर विजय प्राप्त करने का आया था, उसमें से मैंने राइट आंसर भी बताया था। और फ्रेंड जिन लोगों ने Topic वाइज नहीं देखा है वो मैंने Topic वाइज भी वीडियो अपलोड किया, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो आपके एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं उस पर बना रहा हूँ। जैसे मैंने तद्भव तत्सम से बनाया है, पचास वर्ड क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। ऐसे ही पर्यायवाची का डिस्कस किया है, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, अलंकार, छंद, रस, इन सभी टॉपिक्स पे अलग अलग पचास पचास क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो हमारे चैनल पर विजिट करके सारे क्वेश्चन आप देख सकते हैं वहाँ से। तो चलिए अट्ठारह नंबर का राइट आंसर आप लोगों ने कमेंट कर दिया होगा। जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, इंद्रजीत।
जो इंद्रियों पर विजय कर लेता है उन्हें इंद्रजीत कहते हैं। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उच्च कुल में पैदा व्यक्ति, जो उच्च कुल में पैदा होता है व्यक्ति उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर वन धनी, ऑप्शन नंबर टू स्वर्ण, ऑप्शन नंबर थ्री श्रेष्ठ, ऑप्शन नंबर फोर कुलीन। जल्दी से कमेंट करिए उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा। जो उच्च कुल में पैदा होता है व्यक्ति उसे क्या कहते हैं? उन्नीस का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर सही है, कुलीन। नेक्स्ट है बीस नंबर क्वेश्चन, ईश्वर तुम्हें दीर्घ आयु दे, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद की बताएं। ऑप्शन नंबर वन प्रश्नवाचक, ऑप्शन नंबर टू विस्मयवाचक, ऑप्शन नंबर थ्री इच्छावाचक, ऑप्शन नंबर फोर निषेधवाचक। जल्दी से कमेंट करिए। सेंटेंस बताया गया है, एक सेंटेंस है ईश्वर तुम्हें दीर्घ आयु दे, इस सेंटेंस में कौन सा वाक्य भेद है आपको बताना है। चार वाक्य भेद दिए गए हैं, प्रश्नवाचक वाक्य, विस्मयवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, कौन सा है इसमें? बीस नंबर का राइट आंसर फटाफट कमेंट कीजिए आप लोग। बीस नंबर का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री इच्छावाचक, क्योंकि यहाँ पर इस शब्द में इच्छा प्रकट की जा रही है, विश है कि ईश्वर तुम्हें दीर्घ आयु दे, या ईश्वर तुम्हें, भगवान तुम्हें लंबी आयु दे, ये आपका कहा जा रहा है। तो एक इच्छा प्रकट किया जा रहा है, इसलिए इच्छावाचक होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, वाक्य का अशुद्ध भाग यानी त्रुटिपूर्ण भाग का चयन कीजिए, यदि कोई त्रुटि नहीं ना हो तो भाग चार को चिन्हित कीजिए। यानी चार सेंटेंस दिए गए हैं, यानी ये सेंटेंस दिया है कौन किस भाग में त्रुटि है ये पहचानना है आपको। ऑप्शन नंबर वन है धनवान को व्यर्थ, फिर क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थ्री है बेकार में सहायता, ऑप्शन नंबर थ्री है देकर कोई लाभ ना होगा, ऑप्शन नंबर फोर है कोई त्रुटि नहीं। तो किस भाग में त्रुटि है वो आपको पहचानना है। अगर किसी भाग में त्रुटि नहीं है तो क्वेश्चन नंबर फोर सेलेक्ट कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए। इक्कीस का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर टू सही है, बेकार में सहायता, यहाँ पे गलती है। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है, ये आपको बताना है। बाईस नंबर का राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए जल्दी जल्दी। चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन पढ़िए और राइट आंसर बताइए हमें। बाईस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन सही है का। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर, अकल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ क्या है। मुहावरे और लोकोक्तियों पे मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो आप उनको जरूर देखिएगा, क्योंकि उन सारों को देख लेंगे, सारे वीडियो को देख लेंगे Topic वाइज, तो उनसे कहीं भी क्वेश्चन आएंगे तो उसी कोई वीडियो से आएंगे। तो जल्दी से बताइए तेईस नंबर ये जो आ रहा है क्वेश्चन, ये सारे उसमें डिस्कस किए हैं, अकल का दुश्मन को क्या कहते हैं। चार ऑप्शन है, मित्र, महापंडित, मूर्ख, महामूर्ख, सूत्र, शत्रु। जल्दी से बताइए तेईस का राइट आंसर क्या होगा।
तेईस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री है महामूर्ख। नेक्स्ट है चौबीस नंबर क्वेश्चन, खग जाने खग की भाषा लोकोक्ति का उच्च उचित अर्थ नीचे दिए गए विकल्पों से बताइए। चार ऑप्शन दिया है, क्वेश्चन फिर से बढ़ाओ, खग जाने खग की भाषा, इस लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन है पक्षियों की तरह बोलना, ऑप्शन नंबर थ्री है पक्षियों की भाषा ना जानना, ऑप्शन नंबर थ्री है पक्षी अपनी भाषा स्वयं समझते हैं, ऑप्शन नंबर फोर समान प्रवृत्ति वाले लोग एक दूसरे को सहाय सराहते हैं। जल्दी से कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर क्या होगा। चलिए चौबीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सही होगा जो है वो ऑप्शन नंबर फोर, पक्षी अपनी भाषा स्वयं जान समझते हैं। नेक्स्ट पच्चीस नंबर क्वेश्चन, नीचे दिए गए वाक्यों के पहले अंतिम भाग को क्रमशः एक और छः की संख्या दी गई है, इनके बीच के अंशों को चार भागों में बांटकर या रा ला तथा वा की संख्या दी गई है। चारों भाग उचित क्रम में नहीं है, इन चारों को उचित क्रम में लगाएं ताकि एक सही वाक्य बन सके। अब यहाँ पर जो है बताया जा चुका है आपको क्या क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, चार भागों में बांटा गया है, इसको देखिए जिस प्रकार, ठीक है, उसके बाद में इसके आगे के सेंटेंस को चार टुकड़ों में बांट दिया गया है, उन उनका नंबरिंग कर दिया गया है, यानी सीरियल वाइज या रा ला वा से अंकित किया गया है। उसको आपको सेट करना है जो कि एक सीरीज में नहीं है, उनको सीरीज में लगा के एक सेंटेंस बनाना है जो एक अर्थपूर्ण सेंटेंस बन सके, तो उसको आपको पहचानना है। जल्दी से कमेंट करिए क्या राइट आंसर होगा इसका। चौबीस का पच्चीस का जो राइट आंसर होगा वो है आपका, यानी पहले क्वेश्चन का जो राइट आंसर है पच्चीस का ऑप्शन नंबर थ्री से ही होगा, यानी वा या ला रा, ये आपका सही सेंटेंस बनेगा। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, कल्प कल्प वृक्ष का पर्यायवाची बताइए। कल्प वृक्ष का पर्यायवाची क्या होता है? ऑप्शन नंबर वन है पारिजात, ऑप्शन नंबर टू है कल्प तरु, ऑप्शन नंबर थ्री है देव वृक्ष, ऑप्शन नंबर फोर है ये सभी। छब्बीस का राइट आंसर क्या होगा? और हाँ फ्रेंड, थोड़े ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पर, ये ना सोचिएगा कि मैं ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ तो जितने क्वेश्चन डिस्कस करूँगा उतने क्वेश्चन आने वाले हैं एग्जाम में। आपके क्वेश्चन आपके पच्चीस ही आएंगे, समय बहुत कम बचा है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करना चाहता हूँ इसलिए क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दी है। क्वेश्चन आपके एग्जाम में पच्चीस ही आने वाले हैं हिंदी के। सो जो ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करने हैं उसमें आप भ्रमित ना हुई हुआ कीजिए कि आप ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले आने आएंगे पच्चीस क्वेश्चन। तो चलिए बताइए छब्बीस का राइट आंसर क्या होगा। कल्प वृक्ष का सही पर्यायवाची क्या है? छब्बीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर सही है, ये सभी, यानी पर, परिजात भी पर्यायवाची हुए कल्प वृक्ष का, कल्प कल्प तरु भी होता है और देव वृक्ष भी होता है कल्प वृक्ष का पर्यायवाची। नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, फूल का पर्यायवाची नहीं है पूछ रहा है, यहाँ पर पूछ रहा है फूल का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर वन है सुमन, ऑप्शन नंबर टू है पुष्प, ऑप्शन नंबर थ्री है तनुजा, ऑप्शन नंबर फोर है कुसुम। जल्दी जल्दी कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट आंसर क्या होगा।
सत्ताईस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री सही है, तनुजा। ये आपका फूल का पर्यायवाची नहीं है, बाकी सुमन, पुष्प, कुसुम ये सारे फूल के पर्यायवाची होते हैं। और वहाँ पे क्वेश्चन आप सही से पढ़ा कीजिए क्योंकि फूल का पर्यायवाची नहीं है पूछ रहा है। अब बहुत से लोग सही से सेंटेंस नहीं पढ़ते क्या पूछा गया है, वहाँ पर ये सोचते हैं कि फूल का पर्यायवाची कौन सा है, और तीन तो फूल का पर्यायवाची है ही, उसमें से एक तो लगा देंगे, कोई ना कोई तो आता ही रहेगा उनको, और क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। तो इसलिए क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़िएगा, उसके बाद ही आंसर चूज करिए। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, किस रस को रसराज कहा जाता है? ऑप्शन नंबर वन वीर रस, ऑप्शन नंबर थ्री हास्य रस, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर थ्री श्रृंगार रस, ऑप्शन नंबर फोर शांत रस। जल्दी से कमेंट करिए किस रस को रास, रास रस रसराज कहा जाता है। अट्ठाईस का राइट आंसर क्या होगा? अट्ठाईस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री से ये इसका श्रृंगार रस को रा, रसराज कहा जाता है। नेक्स्ट है उनतीस नंबर क्वेश्चन, जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं वह क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर वन दोहा, ऑप्शन नंबर टू सोरठा, ऑप्शन नंबर थ्री रोला, ऑप्शन नंबर फोर चौपाई। जल्दी जल्दी कमेंट करिए। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, जिस जिस छंद में चार चरण और सोलह मात्राएं होती हैं प्रत्येक चरण में वो क्या कहलाती है? उनतीस का राइट आंसर जल्दी जल्दी आप लोग बताइए। उनतीस नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर सही है इसका, यानी चौपाई उसको कहते हैं। इसके चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। नेक्स्ट है तीस नंबर क्वेश्चन, मन रे तन कागद का पुतला लागो बूंद बिनसी जाए छिन में गर्व करे क्या इतना, इन पंक्ति में कौन सा रस है? ऑप्शन नंबर वन भक्ति रस, ऑप्शन नंबर टू श्रृंगार रस, ऑप्शन नंबर थ्री करुण रस, ऑप्शन नंबर फोर शांत रस। जल्दी जल्दी कमेंट करिए तीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा। तीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर सही है इसका, शांत रस होता है। नेक्स्ट है इकतीस नंबर क्वेश्चन, दिव दिवसावासन का समय मेघमय आसमान से उतर रही है, यह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे धीरे, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है ये आपको पहचानना है। ऑप्शन नंबर वन है रूपक अलंकार, ऑप्शन नंबर टू है उपमा अलंकार, ऑप्शन नंबर थ्री है श्लेष अलंकार, ऑप्शन नंबर फोर है मानवीकरण अलंकार। जल्दी जल्दी बताइए इकतीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा। इकतीस नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर सही है इसका, मानवीकरण अलंकार। नेक्स्ट है निर्देश प्रश्न नंबर संख्या बत्तीस से पैंतीस नंबर क्वेश्चन के लिए निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन है? मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो ही इस पर बनाया रचना एवं रचनाकार का, उसमें कई पचास क्वेश्चन लगभग डिस्कस किए हैं रचना और रचनाकार के, और उन्हीं में से सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो एक बार उस वीडियो को जरूर देखिएगा। प्ले लिस्ट पे जरूर जाइएगा, प्ले लिस्ट में बहुत से काम के वीडियो एक बार जरूर देखिएगा उन्हें। चलिए बताइए दिए गए विकल्पों में से निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन है? ऑप्शन नंबर वन है सूरदास, ऑप्शन नंबर टू है कबीरदास, ऑप्शन नंबर थ्री है तुलसीदास, ऑप्शन नंबर फोर है केशव। जल्दी से बताइए बत्तीस का राइट आंसर क्या होगा।
बत्तीस नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू सही है, यानी कबीरदास भक्त निर्गुण भक्त काव्य के प्रमुख कवि हैं। नेक्स्ट है आपका तैंतीस नंबर क्वेश्चन, पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? ऑप्शन नंबर वन आदिकाल की, ऑप्शन नंबर टू रीतिकाल की, ऑप्शन नंबर थ्री भक्ति काल की, ऑप्शन नंबर फोर आदिकाल की, आधुक आधुनिक काल की। जल्दी से बताइए तैंतीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा। तैंतीस का जो राइट आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर वन आदिकाल की रचना है। नेक्स्ट है चौंतीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान में किस भाग को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है? ऑप्शन नंबर वन है अंग्रेजी, ऑप्शन नंबर टू है उर्दू, ऑप्शन नंबर थ्री है हिंदी, ऑप्शन नंबर फोर है तमिल। पूछ रहा है भारतीय संविधान में किस भाषा को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। जल्दी से कमेंट करिए चौंतीस का राइट आंसर क्या होगा। चौंतीस नंबर का जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री सही है हिंदी को। नेक्स्ट है पैंतीस नंबर क्वेश्चन, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है? ऑप्शन नंबर वन है सूरदास, ऑप्शन नंबर टू है प्रेमचंद, ऑप्शन नंबर थ्री है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन नंबर फोर है कबीरदास। पैंतीस का राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए। काम कामायनी महाकाव्य जो है उसका रचयिता कौन है यह पूछ रहा है। चार ऑप्शन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर है पैंतीस, राइट आंसर आप लोग कमेंट करिए। पैंतीस नंबर का जो right answer option number three सही है, जयशंकर प्रसाद कामायनी महाकाव्य के रचयिता हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन छत्तीस नंबर है, निर्देश प्रश्न संख्या छत्तीस से चालीस तक है। निम्नलिखित काव्यांश को पढ़िए और उनके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर विकल्प में से चुनकर लिखिए। चलिए वाक्यांश जो हम पढ़ते हैं, कुछ भी बन बस कायर मत बन, कुछ भी बन बस कायर मत बन, ठोकर मार पटक मत माथा, तेरी राह रोकते पाहन, कुछ भी बन बस कायर मत बन, ले देकर जीना क्या जीना। इस पंक्ति में सॉरी आगे भी है, जीना कब तक गम के आंसू पीना, मानवता ने तुझको सींचा, बहा युगों तक खून पसीना। ये इस जो यहाँ पर पंक्ति यह सुनाया है आपको, इस पंक्ति में, इस पंक्ति से पूछेगा क्वेश्चन, ये समझ लीजिए गद्यांश से एक क्वेश्चन आया है, तो ये आपको पढ़ना है, एक बार फिर से पढ़ लीजिए। चलिए मैं फिर से पढ़ रहा हूँ, क्वेश्चन फिर से बता देता हूँ ताकि समझ में आ जाए। छत्तीस से चालीस तक है, छत्तीस से चालीस तक इसी जो ये लाइन दिया गया है इसी से पूछा जाएगा प्रश्न। निम्नलिखित काव्यांश को पढ़िए और उनके नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर विकल्प से चुनिए। कुछ भी बन बस कायर मत बन, ठोकर मार पटक मत माथा, तेरी राह रोकते पाहन, कुछ भी बन बस कायर मत बन, ले देकर जीना क्या जीना, कब तक गम के आंसू पीना, मानवता ने तुझको सींचा, बहा युगों तक खून पसीना। अब इनसे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, कवि क्या करने की प्रेरणा दे रहा है? ऑप्शन नंबर वन गम के आंसू पीने की, ऑप्शन नंबर टू आत्मसमर्पण की, ऑप्शन नंबर थ्री रुकावटों को ठोकर मारने की, ऑप्शन नंबर फोर है कुछ भी ना बनने की। जल्दी से कमेंट करिए। यहाँ पूछ रहा है कवि क्या करने की प्रेरणा दे रहा है इसमें। छत्तीस का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करिए। एक बार मैं सेंटेंस दिखा रहा हूँ, फिर से पढ़ लीजिए ताकि आंसर बताने में आपको आसानी हो।
कवि क्या करने की प्रेरणा दे रहा है? आप लोग जल्दी से छत्तीस नंबर का जो राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी रुकावटों को ठोकर मारने की बात कह रहा है वो। नेक्स्ट है सैंतीस नंबर क्वेश्चन, कवि के अनुसार किस प्रकार का जीवन व्यर्थ है? ऑप्शन नंबर वन आदर्शवादी, ऑप्शन नंबर टू समझौतावादी, ऑप्शन नंबर थ्री खून पसीना बहाकर, ऑप्शन नंबर फोर रुकावटों को ठोकर मारना। सैंतीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करिए। सेंटेंस मैं फिर से दिखा रहा हूं ताकि पढ़ें और राइट आंसर कमेंट करें आप लोग। सैंतीस का जो राइट आंसर होगा फ्रेंड वो होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, यानी समझौतावादी, यानी समझौता ना कीजिए किसी भी आपत्ति आने पर। नेक्स्ट है अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, इन पंक्तियों में कायर का अर्थ है। ऑप्शन नंबर वन सहज, ऑप्शन नंबर टू समझौतावादी, ऑप्शन नंबर थ्री चालाक, ऑप्शन नंबर फोर दुष्ट। जल्दी से कमेंट करिए। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, इन पंक्तियों में कायर का अर्थ क्या हो है? अड़तीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू सही है, समझौतावादी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन उनतालीस नंबर क्वेश्चन, पाहन शब्द का पर्यायवाची क्या है? जो यहाँ पर पाहन शब्द का उपयोग हुआ है, ये देखिए यहाँ पर पाहन शब्द का यूज हुआ है, ये देखिए यहाँ पर तेरी राह रोकते पाहन, इसका पर्यायवाची क्या है? अब जब इसका मतलब जानेंगे तभी आप इसका पर्यायवाची बता सकेंगे। तो जल्दी जल्दी देखते हैं कि कितने लोगों को इसका अर्थ पता है और कितने लोगों को पर्यायवाची आता है। उनतालीस का राइट आंसर बताइए, पाहन शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर वन मेहमान, ऑप्शन नंबर टू पैर, ऑप्शन नंबर थ्री पत्थर, ऑप्शन नंबर फोर पर्वत। जल्दी से कमेंट करिए उनतालीस का राइट आंसर क्या होगा। उनतालीस नंबर का राइट आंसर जो होगा पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर, कुछ भी बन बस कायर मत बन, कवि ने क्यों कहा? ऑप्शन नंबर वन है कुछ भी बनना आसान है, ऑप्शन नंबर टू कुछ भी बनना मुश्किल है, ऑप्शन नंबर थ्री है कायर मनुष्य का जीवन व्यर्थ है, ऑप्शन नंबर फोर है कायर मनुष्य अच्छा नहीं होता है। जल्दी से बताइए कुछ भी बनना बस कायर मत बन, कवि ने क्यों कहा है इस बात को? चालीस का राइट आंसर क्या होगा जल्दी जल्दी आप लोग बताइए। और ये क्वेश्चन आपका इस वीडियो का लाइट लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड। I hope आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का राइट आंसर दिया होगा। चालीस का राइट आंसर चलिए बताते हैं। चालीस आंसर का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर थ्री है, कायर मनुष्य का जीवन व्यर्थ होता है, इसीलिए इस पंक्ति का उपयोग उसने किया है वहाँ पर। इसका अर्थ निकलता है कायर मनुष्य का जीवन व्यर्थ होता है। तो फ्रेंड हमने चालीस क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। I hope आपने चालीस क्वेश्चन में से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर सही सही बताया होगा। तो अपना रिपोर्ट कार्ड जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि चालीस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही गए हैं। और जिन लोगों ने, एक बार फिर से कहता हूँ, जिन लोगों ने प्रीवियस जो पहले के मैंने टेस्ट पेपर और Practice करवाए हैं और टॉपिक वाइज हिन्दी के और ट्रेड से संबंधित के सारे करवाए हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ अभी, वो सारे क्वेश्चन आप जरूर देखें, हमारे प्लेलिस्ट में जाएँ और सारी वीडियो वहाँ पर अवेलेबल है, वहाँ देख सकते हैं आप एग्जाम से पहले। और फ्रेंड थोड़ी देर बाद हमारे ट्रेड से संबंधित आएगा, उसके बाद शाम को फिर से टॉपिक वाइज हिन्दी का डिस्कस करेंगे। फिर रात में नौ बजे हमारा आता है ट्रेड से संबंधित मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का वीडियो। तो हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जो हम वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।